Chavan Maths India YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं लेकर आया हूँ easy way how to study derivative and integration. देखो यहाँ पे मैं आप बताने वाला हूँ कि डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन के फार्मूले कैसे याद रखे जाते हैं। देखो आपको अगर डेरिवेटिव का फार्मूला याद है तो आप इजी से इंटीग्रेशन का फार्मूला याद कर लेंगे। अब देखो मैंने यहाँ पे क्या किया है, एक सीरियल नंबर ले लिया है और यहाँ पे फंक्शन, देखो फंक्शन जो है वो y equal to f of x से डिनोट करते हैं और डेरिवेटिव जो डेरिवेटिव जो है d d by d x y equal to d by d x f of x और इंटीग्रेशन जो है इंटीग्रेशन का साइन है एफ ऑफ एक्स और उसके साथ क्या लाता है डी एक्स। अब देखो हमें क्या करना है कि अगर आपके पास डेरिवेटिव है तो हम उसको इंटीग्रेशन में कन्वर्ट कर देंगे। तो देखो फर्स्ट हमारे पास y equal to c function है, तो c function इसको बोलते हैं कांस्टेंट फंक्शन। अब हमें पता है कांस्टेंट फंक्शन का डेरिवेटिव क्या होता है, जीरो। देखो यहां से d by D x जो है c का डेरिवेटिव कितना आता है, जीरो। तो यहां से हमें इंटीग्रेशन निकालना है। देखो अब हम इंटीग्रेशन कैसे निकालेंगे, आपके पास y equal to क्या है, c है, तो हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे दोनों साइड, तो क्या आ जाएगा d by d x of y, sorry y equal to, तो इसका डेरिवेटिव कितना आता है, जीरो। तो अब दोनों साइड में हम इंटीग्रेशन लगा देंगे इसका, तो क्या आ जाएगा integration d by d x of y equal to integration of zero, और जब इंटीग्रेशन आएगा तो उसके साथ क्या आएगा, dx आएगा। देखो यहाँ पे कि डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन जो है रिवर्स प्रोसेस है, रिवर्स प्रोसेस है मतलब इनका क्या हो जाएगा, देखो यहां से अगर यहां जाता है डेरिवेटिव तो रिवर्स आते हैं, तो यहां इसका डिस्टेंस कितना हो गया, जीरो। तो इसका मतलब कुछ नहीं, तो यहाँ इसकी वैल्यू कैंसिल हो जाती है, तो बचा कितना हमारे पास y, sorry यहाँ पे क्या कांस्टेंट है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, जीरो का इंटीग्रेशन कितना आ जाएगा dx, तो c आ जाएगा। ये हो गया फर्स्ट। तो ये देखो यहाँ पे हमें क्या ले लिया, हमारे पास फंक्शन c है और उसका डेरिवेटिव c zero आता है, तो जीरो का इंटीग्रेशन कितना आएगा, कांस्टेंट आएगा रिवर्स प्रोसेस में। और बाद में देखो सेकंड फंक्शन ले लेते क्या है हम, y equal to x raise to n plus one, इसका डेरिवेटिव कितना आएगा, देखो डेरिवेटिव, अब पावर कितनी इसकी n plus one है, तो ये आगे आ जाएगा, आगे आ जाएगा और एक पावर एक से कम हो जाएगी, n plus one में से वन चला गया, कितना बचा n। अब हमें इसका इंटीग्रेशन निकालना है। देखो यहाँ पे हमें फंक्शन कितना दे रखा है, y equal to x raise to n plus one. अब हमें डेरिवेटिव निकालना है, d by d x x raise to n plus one का डेरिवेटिव कितना आता है, n plus one और एक से पावर कम n minus one, ये हो गया डेरिवेटिव। अब निकालना है हमें इसका इंटीग्रेशन, दोनों साइड इंटीग्रेशन कर दो। देखो यहां से मैंने क्या कर दिया, integration d by d x x raise to n plus one equal to, तो यहां से क्या बचा n plus one. अब इंटीग्रेशन लाएंगे n plus one into x raise to sorry n into d x. अब इंटीग्रेशन के साथ क्या आता है यहाँ पे dx। अब देखो डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन निकल के चला जाएगा, बचा कितना यहाँ पे x raise to n plus one, ये तो कांस्टेंट है, मल्टीप्लिकेशन ही है, इधर आके क्या हो जाएगा और डिवाइड में n plus one equal to integration of x raise to n into d x. देखो x raise to n का इंटीग्रेशन कितना है, x raise to n plus one upon n plus one, मतलब n जो होगा उसमें वन ऐड कर दीजिए और वही नीचे लिख दीजिए। फॉर एग्जाम्पल देखो यहाँ पे अगर मैं x raise to ten ले लेता हूं तो अगर मुझे इसका इंटीग्रेशन निकालना है तो अब यहां देखो n की वैल्यू कितनी है हमारे पास, टेन है, n की वैल्यू कितनी है टेन है, तो इसका इंटीग्रेशन कितना आता है n plus one upon ten, मतलब एक ऐड कर दो, x raise to ten plus one upon वही नीचे टेन प्लस वन, तो ये कितना आ जाएगा x raise to eleven upon eleven. ये हो गया हमारा इंटीग्रेशन। अब आपको पता है कि फार्मूले में हम क्या लिखते हैं कि जब इंटीग्रेशन निकालेंगे तब बाद में एडिशन में सी लिखते हैं, वो कैसे आता है देखते हैं हम यहाँ पे। देखो यही एग्जांपल मान लेते हैं कि क्या x raise to ten plus, इसमें जीरो ऐड कर दिया तो कोई डिफरेंस नहीं होगा इसमें, तो हमें इसका क्या निकालना है, इंटीग्रेशन निकालना है। इंटीग्रेशन के साथ क्या आता है हमारा dx आता है। अब dx आता है तो यहाँ पे देखो कि इसका इंटीग्रेशन सेपरेट होगा, तो यहाँ से x raise to ten into dx plus integration of zero into dx equal to x raise to ten का कितना आता है x raise to eleven upon eleven plus, अब जीरो का भी देखा है हमने, जीरो का इंटीग्रेशन कितना आता है कांस्टेंट, इसीलिए हम हर फार्मूले में क्या लिखते हैं सी लिखते हैं। अब इसी तरह देखा हमने अभी देखा है क्या y equal to x raise to n plus one का डेरिवेटिव ये आता है और इंटीग्रेशन देखो कितना आया x raise to n dx का इंटीग्रेशन कितना x raise to n plus one upon n plus one. अब आते हैं सेकंड एग्जाम्पल में, थर्ड एग्जाम्पल में फार्मूले में y equal to क्या है यहाँ पे रूट एक्स है। अब इसका हमें पता है डेरिवेटिव क्या है, देखो अब हम दोनों निकालेंगे यहाँ पे। अगर हमारे पास y equal to root x function है, रूट एक्स को कैसे निकालें, रूट एक्स को कैसे लिखते हैं हम x raise to one by two. अब इसका डेरिवेटिव निकालना है d by d x x raise to one by two. अब देखो यहाँ पे हमारे पास डेरिवेटिव अगर पावर में रहा तो वो क्या आगे आ जाता है, आगे आ गया one by two x raise to, x से पावर कम हो जाती है one by two minus one. Similarly one by two, देखो वन बाय टू में से वन चला गया, कितना बचा x raise to minus one by two. तो देखो वन अपॉन टू ये नीचे आ जाएगा तो बचा कितना माइनस है तो नीचे आके प्लस हो जाएगा, और बाद में one by two into x raise to one by two का मतलब क्या, फिर बाद में रूट एक्स। तो हमने निकाला क्या d by d x of root x का डेरिवेटिव कितना है हमारा दिस. अब हमें इंटीग्रेशन निकालना है, देखो ये ये आ गया हमारा डेरिवेटिव। अब इंटीग्रेशन निकालना है तो क्या करेंगे, हम दोनों साइड से इंटीग्रेट कर लेंगे। देखो integration of d by d x into root x equal to कितना है हमारे पास, integration one by two root x into d x. अब देखो यहाँ पे कि ये जो है निकल जाएगा, बचा कितना अपने हमारे पास रूट एक्स। हमें तो वन अपॉन रूट एक्स का चाहिए, कांस्टेंट है, यहाँ पे डिवाइड को यहाँ के क्या आ जाएगा मल्टीप्लाई, तो बचा कितना यहाँ पे one upon root x into d x. देखो वन अपॉन रूट एक्स का इंटीग्रेशन कितना आता है two into root x plus हम इसको क्या कर देंगे सी। देखो यहाँ पे ये थर्ड है y equal to root x, इसका डेरिवेटिव इतना आया है और इसका इंटीग्रेशन क्या है टू रूट एक्स। सिमिलरली अब हम लेंगे log x का। देखो हमारे पास आप क्या है फोर्थ वाला y equal to कितना log x function. अब इसका हमें डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन निकालना है। देखो d by d x of log x, ठीक है, इसका इंटीग्रेशन कितना आता है वन अपॉन सॉरी डेरिवेटिव कितना आता है वन अपॉन एक्स। अब हम क्या करेंगे, इसका इंटीग्रेशन निकाला, हम दोनों साइड से इंटीग्रेशन ले लेंगे, इंटीग्रेशन और इंटीग्रेशन के साथ क्या आता है हमारा dx। अब डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन निकल जाएगा because this is reverse process, तो यहाँ बचा कितना हमारा log x, integration of one upon x into d x. देखो यहाँ वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन कितना आया log x, और log x का डेरिवेटिव कितना आता है वन अपॉन एक्स, मतलब रिवर्स प्रोसेस। तो यहां से देखो कि y equal to log x जो है उसका डेरिवेटिव कितना आया वन अपॉन एक्स और उसका इंटीग्रेशन कितना आया वन अपॉन एक्स का log x. Same reverse process. अब फिफ्थ एग्जांपल लेंगे हम y equal to e raise to x, y equal to e raise to, this is exponential function और एक्सपोनेंशियल फंक्शन का डेरिवेटिव कितना आता है e raise to x, और e raise to x देखो अब यहाँ पे हम रिवर्स प्रोसेस करेंगे तो भी क्या आ जाएगा, इसका भी इंटीग्रेशन डेरिवेटिव निकल के चला जाएगा, e raise to x का इंटीग्रेशन कितना आ जाएगा e raise to x. अब देखो सिक्स एग्जांपल हमें सिक्स फार्मूला लेना है, y equal to a raise to x, उसका डेरिवेटिव कितना आता है देखो d by d x equal to a भी एक्सपोनेंशियल फंक्शन ही है, तो यहाँ पे a raise to x equal to इतना, इसका डेरिवेटिव कितना आएगा a raise to x into log a. अब हमें इसका इंटीग्रेशन निकालना है तो देखो यहाँ पे integration d by d x equal to a raise to x का तुम्हें पता है इसका डेरिवेटिव कितना आता है a raise to x into log a. अब देखो इसका हमें क्या निकालना है, इंटीग्रेशन निकालना, हम दोनों साइड से इंटीग्रेट कर देंगे, इंटीग्रेशन का क्या आता है dx आता है। अब ये निकल के चला जाएगा, बचा क्या है इसका यहाँ पे a raise to x. अब a raise to x into d x है, ये log a constant है, मल्टीप्लीकेशन में यहाँ के क्या हो जाएगा ये डिवाइड में चला जाएगा log a equal to, यहाँ बचा कितना अब हमारा a raise to x और यहाँ पे dx। देखो a raise to x का इंटीग्रेशन कितना आएगा a raise to x upon log a, तो हमने यहाँ पे निकाला है डेरिवेटिव ये हो गया और इंटीग्रेशन क्या आ जाएगा integration of a raise to x into d x equal to a raise to x upon log x.
बाद में हम ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन में आते हैं। देखो ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन कितने सिक्स है हमारे पास, sine cos tan cot sec cosec. और देखो यहाँ पे अब हमें क्या निकालना है, y equal to sine x का डेरिवेटिव। अब y sin x का डेरिवेटिव कितना आता है हमारे पास, cos x। तो cos x आने के बाद हमें दोनों साइड से हम इंटीग्रेट कर देंगे, इसका भी डेरिवेटिव निकल के चला जाएगा, बचा कितना cos x integration में। और अब आते हैं हम एट पे, यहाँ देखो y equal to cos x है और cos x का डेरिवेटिव कितना होता है माइनस साइन x। अब हमें इसका इंटीग्रेशन निकाल, देख हम इसका निकालते हैं अब इंटीग्रेशन। अब आएंगे हम, देखो यहाँ पे हमारा y equal to क्या है cos x। अगर इसका डेरिवेटिव लेंगे d by d x equal to cos x, cos x का डेरिवेटिव आपको पता है कितना आता है sin x। अब हमें इसका इंटीग्रेशन निकालना है तो इंटीग्रेशन क्या करेंगे, दोनों साइड से इंटीग्रेट कर दो। देखो दोनों साइड है इंटीग्रेशन, अगर इंटीग्रेशन के साथ मेरा क्या आता है dx, already यहाँ पे dx था इसलिए हमने नहीं लिया। देखो डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन चला जाएगा, बचा कितना यहाँ पे cos x, और यहाँ पे बचा कितना। अब देखो ये वाला माइनस यहाँ लगा सकते हो और यहाँ लगा सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा यहाँ पे। तो देखो यहाँ से बचा कितना sine x into d x. देखो sin x का इंटीग्रेशन कितना आता है माइनस cos x, और cos x का इंटीग्रेशन कितना आता है sin x। देखो यहाँ पे y equal to cos x का डेरिवेटिव कितना है माइनस साइन x, और sin x का इंटीग्रेशन कितना आया cos x। अब हमें निकालना है tan x का। अब tan x का निकालेंगे हम, देखो यहाँ पे y equal to हमारे पास tan x function है, आपको पता है इस tan x का डेरिवेटिव कितना आता है d by d x equal to tan x, कितना आता है इसका sec square x। अब हमें इसका इंटीग्रेशन निकालना है तो हम क्या करेंगे, दोनों साइड से इंटीग्रेट कर देंगे। इंटीग्रेशन के साथ क्या आता है हमारा dx आता है। देखो dx और ये इंटीग्रेशन निकल के चला जाएगा, बचा कितना यहाँ पे tan x, और यहाँ पे बचा कितना sec square x into d x. Sec square का इंटीग्रेशन कितना आता है tan x, और tan x का डेरिवेटिव कितना आता है sec square x। Similarly हम cot x का निकालेंगे, d by d x equal to cot x का कितना आता है minus cosec square x, this is the derivative. अब हमें इसका इंटीग्रेशन निकाला है, दोनों साइड से इंटीग्रेट कर दो और इंटीग्रेशन के साथ क्या आ जाएगा dx आ जाएगा। अब ये निकल के चला जाएगा और बचा कितना cot x equal to, इसका बचा कितना यहाँ पे माइनस, अब माइनस दोनों साइड में कहां भी दे दो कोई फर्क नहीं पड़ेगा यहाँ पे, तो बचा कितना cosec square x into d x. देखो माइनस कॉट एक्स का डेरिवेटिव कितना आता है कोसेक स्क्वायर एक्स, और कोसेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन कितना आता है माइनस कॉट एक्स। ऐसे सिमिलरली हम कॉट एक्स का निकाल लिया, अब सेक एक्स का ऐसा ही सिमिलर निकालेंगे। सेको सेक एक्स का इंटीग्रेशन कितना आता है sec x into tan x, और उसका इंटीग्रेशन कैसा, अब सेक एक्स का इंटीग्रेशन ये आता है और इसका सॉरी डेरिवेटिव कितना आएगा sec x into tan x, और sec x into tan x का डेरिवेटिव इंटीग्रेशन कितना आएगा sec x. Similarly cos cos x में जाते हैं हम, कोस एक्स का डेरिवेटिव कितना आता है minus cosec x into cot x, और इसका फिर बाद में रिवर्स प्रोसेस करेंगे तो इसका इंटीग्रेशन कितना आ जाएगा cosec x into cosec x. अब देखो यहाँ पे हम इनवर्स फंक्शन में आते हैं। देखो इनवर्स फंक्शन को y equal to sine inverse x और उसको दूसरा नाम क्या है आर्क साइन एक्स। डेरिवेटिव जो निकालना है इनवर्स फंक्शन का और इंटीग्रेशन निकालना है। देखो फर्स्ट फंक्शन लेंगे हम साइन इनवर्स एक्स। देखो साइन इनवर्स एक्स का दूसरा नाम क्या है आर्क साइन एक्स। देखो कॉस इनवर्स का दूसरा नाम क्या होगा आर्क कॉस एक्स। मतलब हम इनवर्स फंक्शन को ना, क्या नाम दिया है आर्क एक्स। अब हमारा जो फर्स्ट फंक्शन है इनवर्स फंक्शन, देखो साइन इनवर्स का डेरिवेटिव कितना आता है one upon square root of one minus x square. देखो हम फर्स्ट y इक्वल टू अगर साइन एक्स लेते हैं तो हमारा d sorry sine inverse, तो d by d x of sine inverse x, तो इसका इनवर्स कितना आता है one upon root one minus x. ये नीचे वाला जीरो नहीं होना चाहिए, इसलिए हमने क्या कह दिया इसको x is not equal to plus और माइनस वन, ये वाला लिख लेते हैं हम यहाँ पे। देखो ये हो गया हमारा क्या डेरिवेटिव हो गया किसका साइन इनवर्स एक्स का। अब हमें निकालना है इंटीग्रेशन, हम सेम क्या करेंगे दोनों साइड से इंटीग्रेशन लगा देंगे, इंटीग्रेशन के साथ क्या आ जाएगा dx। अब ये डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन चला गया, बचा कितना हमारा sine inverse x equal to integration of one upon square root of one minus x square into dx. तो यहाँ पे देखो one upon square root of one minus x square का इंटीग्रेशन कितना आएगा तुम्हारा साइन इनवर्स एक्स। सिमिलरली हम कॉस इनवर्स एक्स का निकालेंगे, इसका डेरिवेटिव कितना आता है डी बाय डी एक्स। देखो ये इसका इनवर्स क्या आएगा, अगर ये प्लस में होता है तो ये माइनस में हो जाएगा। देखो यहाँ पे साइन का चेंजेस कॉस में, अगर साइन प्लस है तो यहाँ पे साइन इनवर्स प्लस है तो कॉस इनवर्स में क्या आ जाएगा माइनस आ जाएगा। फिर टैन में अगर प्लस है तो वही फार्मूला क्या आ जाएगा tan inverse cot cot inverse में माइनस हो जाएगा। और बाद में अगर सेक में प्लस है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस हो जाएगा। और सेम फार्मूला इनवर्स में डेरिवेटिव। अब यहाँ पे देखो कॉस इनवर्स का क्या आ जाएगा सेम यही डेरिवेटिव उसका, लेकिन माइनस में आ जाएगा minus one upon square root of one minus x square. अब देखो यहाँ पे इसका हमें इंटीग्रेशन निकालना है तो हम दोनों साइड में क्या करेंगे इंटीग्रेशन लगा देंगे इंटू dx। अब देखो ये इंटीग्रेशन और ये चला जाएगा, बचा कितना हमारा cos inverse x equal to integration. अब ये माइनस हम इधर ले आते हैं तो यहाँ पे बचा one upon square root of one minus x square into d x. देखो ये वाला भी सेम है और ये वाला भी सेम है। देखो अगर एक तो हम साइन इनवर्स प्लस लगा सकते हैं या तो माइनस लगा सकते हैं इनका इंटीग्रेशन में।
अब आएंगे हम ला टेन इनवर्स एक्स में। देखो यहाँ पे तुम्हारे पास अगर टेन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव निकालना है तो हमें डेरिवेटिव कितना दे रखा है, one upon one plus x square. Similarly यहाँ पे देखो d by d x of अब कॉट इनवर्स एक्स का क्या होगा, अगर ये प्लस है तो ये क्या हो जाएगा minus one plus x square. अब यहाँ पे इनका इंटीग्रेशन लगाए हैं, इंटीग्रेशन लगाएंगे। देखो यहाँ भी इंटीग्रेशन लगा दिया तो यहाँ पे dx हो जाएगा, ये निकल के चला जाएगा, बचा कितना हमारे पास tan inverse x, और इसका integration one plus x square का इंटीग्रेशन कितना आया tan inverse x, और tan inverse का डेरिवेटिव कितना आएगा one one upon one plus x square. Same अब हम देखो यहाँ पे d by d x equal to cot inverse का भी सेम यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन लगा देंगे, इसका इंटीग्रेशन इंटू डी एक्स। अब देखो यहाँ पे ये वाला निकल के चला जाएगा, बचा कितना यहाँ पे कॉट इनवर्स एक्स। अब यहाँ पे माइनस है तो माइनस यहाँ लगा देंगे equal to one upon one plus x square into d x. देखो कॉट इनवर्स का डेरिवेटिव कितना आता है minus cot x, cot inverse का एक्स का डेरिवेटिव कितना आता है one upon x one plus x square, और one upon one plus x square का इंटीग्रेशन कितना आता है माइनस कॉट एक्स। और सिमिलरली आप देखो यहाँ पे हम सेक इनवर्स का निकालेंगे। देखो y equal to sec inverse of x का डेरिवेटिव कितना आता है one upon mod of x into root of x square minus one. Similarly हम दोनों साइड से इंटीग्रेशन लगाएंगे तो देखो यहाँ पे ये निकल के चला जाएगा, तो बचेगा कितना हमारा integration of one upon root x into x square minus one, ये इंटीग्रेशन में आ जाएगा इसको dx के साथ, और इसका इंटीग्रेशन क्या आ जाएगा सेक इनवर्स एक्स, और सेक इनवर्स का डेरिवेटिव ए हो जाता है और इसका इंटीग्रेशन this. Similarly हम यहाँ पे कौन कोसेक इनवर्स में आते हैं। देखो कोसेक इनवर्स का डेरिवेटिव कितना आता है minus one upon mod of x into root square root of x square minus one. अगर ये प्लस हो तो ये माइनस हो जाएगा। देखो अब कोसेक इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव कितना आया minus one upon mod of x into under root x square minus one. अब इसका इंटीग्रेशन निकालेंगे, अब इसका इंटीग्रेशन कितना आएगा this. Similarly देखो हाइपरबोलिक फंक्शन में आते हैं हम। हाइपरबोलिक फंक्शन में देखो हाइपरबोलिक में तुम्हारा ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन के साथ ये चाहता है, उसको बोलेंगे हम हाइपरबोलिक फंक्शन। देखो हाइपरबोलिक फंक्शन में sine h sine hyperbolic function का डेरिवेटिव कितना आता है कॉस एच एक्स। अब यहाँ पे हमें इंटीग्रेशन निकालना है तो इंटीग्रेशन कैसे निकालेंगे हम cos h x into d x equal to, अगर साइन एच एक्स का डेरिवेटिव कॉस एच एक्स है तो कॉस एच एक्स का इंटीग्रेशन क्या आ जाएगा साइन एच एक्स। सिमिलरली देखो आप कॉस एच एक्स का डेरिवेटिव कितना है साइन एच एक्स। अब देखो वहां पे पॉजिटिव था निगेटिव था तो यहाँ पे हाइपरबोलिक में क्या आता है कॉस एच एक्स का पॉजिटिव आता है। तो यहाँ पे देखो इसका क्या आ जाएगा integration of sine h x into d x का कितना आया, देखो यहाँ पे कॉस एच एक्स का डेरिवेटिव साइन एच एक्स है तो साइन एच एक्स का इंटीग्रेशन कितना आएगा कॉस एच एक्स।
सिमिलरली देखो y equal to tan h x है, d by d tan h x को डेरिवेटिव कितना आता है सेक स्क्वायर एच एक्स, तो इसका सेक स्क्वायर एच एक्स का इंटीग्रेशन कितना आएगा, सेक स्क्वायर एच एक्स का इंटीग्रेशन कितना आएगा tan एच एक्स। सिमिलरली आ जाओ यहाँ पे कॉट एच एक्स का माइनस कोसेक एच स्क्वायर, फिर बाद में सेक एच एक्स का similarly minus sec h x into tan h x, और बाद में derivative of cot h x का कितना आएगा cosec h x into cot x. देखो यहाँ पे हम सिंपल सेक सेक एक्स का डेरिवेटिव लेंगे तब क्या प्लस आता है, लेकिन यहाँ पे हाइपरबोलिक फंक्शन में क्या आएगा, ये माइनस आएगा, यही डिफरेंस है। इसी तरह हमने देखा है कि डेरिवेटिव से हम इंटीग्रेशन के फार्मूले कैसे याद करेंगे। अगर आपको आप मुझे लगता है समझ में आ ही गया होगा।